मैं डॉक्टर चित्रेश अगर्वाल, सीनियर कंसल्टेंट मेडिकल उन्कॉलोजिस्ट पारस हॉस्पिटल पंचकुला आज मैं अपनी पूरी टीम के साथ यहाँ पर हम हाजिर हुए हैं टू क्रिएट अवेर्नेस ओन वर्ल्ड नो टोबैको डे विच इस सेलिब्रेटेड ओन 31 में एवरी यर मेरे साथ यहाँ पर मेरे कैंसर सर्जन्स शूब महिंदरू, डॉक्टर राजन साहू, रेडियेशन ओन्कॉलोजिस डॉक्टर परनीत सिंग और हमारे न्यूक्लिय मेडिसिन के हेड डॉक्टर अनुपाम गावा भी है और यह जो वर्ल्ड नो टोबैको डे है, यह हम हर साल इसलिए बनाते हैं क्यूंकि हम अवेर्नेस क्रियेट करना चाहते हैं टोबैको के side effects को लेके, टोबैको की जो बिमारी related चीजे हैं, उनको लेके, ताकि हम general public को एक message दे सकें कि ये एक बहुत खतरनाक चीज है और इसका सेवन किसी भी प्रकार के रूप में नहीं करना चाहिए. इसलिए बहुत अपने हां चीजे बहुत जादा है, उस तो बात पेशें डर्या हुए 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 उन पता है कि अगे दा प्रोग्नोसी स्कीमे होन वाला है, कोई शूरिटी नहीं हैगी, इसलिए बहुत एमोशनली चैलेंजिंग चीज है, ते इसलि स्कीमेद के आफीया है, ते आनежд प्रोग्नोसीगे, या पाराइ बहुत जो हम और न'S जाट वाला हुए है, ते देhtा घ्रोग्ने अच्ति में में dal मावंजन अग्दा लान घ्रोग्न इंदर उन वाला हुए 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 मैं ईनाया हुए, चेह एम्नाओर न न चाजा किस जड़ा जो इस smoking है, basic चीज की है nicotine, nicotine addiction है, तो आजकल nicotine replacement therapies ने, nicotine replacement patches ने, nicotine tablets ने, जो at least smoking ना related side effects है, उ कटांदिया ने, होते हैं, बढ़ हमें सबसे बहले आप जाके पहले दिन तो किसी को नहीं बोल सकते कि आप completely इसको बंद करते हैं, तो वो addiction का element है, जैसे आज हमारी body में 100% है, तो उसको धीरे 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 हम लोग sensitize करते हैं, sensitize करके धीरे धीरे उसका जो nicotine की मातरा है body में, वो कम करते हैं, और फिर एक level के बाद आके patient हो छोड़ बाते हैं, तो it's a conditioning process, लंबा process है, patients वाला process है, and इसमें बहुत ज़्यादे continuous motivation चाहिए, both from the doctor side, family side and patient himself, तो यह सब चीज़े अगर collectively आदमी करेगा, तो definitely people छोड़ सकते हैं, but it's a difficult thing, और positive reinforcement बहुत ज़्यादा चाहिए हर level पे, किये करना है, तो actually alternative therapies जो है, वो हम clinical practice में देखते हैं, तो बहुत ज़्यादा से तरफोल देखते हैं, but किसी का लंबा treatment कितना चलना है, वो depend करता है कि आपकी बिमारी किस stage पर diagnose हुई, और क्या बिमारी है, तो कोई generalized treatment नहीं दिया जा सकता, अगर early stages है, अगर कोई जैसे stun का cancer है ladies में, बहुत common है breast cancer, अगर early stage पर diagnose हुआ, तो इसको जड़ से खतम करने के लिए surgery कर सकते हैं, उसके बाद report के साब से आगे radiation या chemo लगना है, कि नहीं लगना, वो decide होता है, no tobacco day, से जो message है कि all these products should not be consumed, because ये आपकी directly life के साथ खेल रहे हैं, and many precious lives are lost every year, due to this addiction. वो टोबैको टेते साथा सब तो बड़ा message ताहिए कि tobacco the seven किसे भी form विच नहीं करना है, चाहे ओ टोबैको चू करना है, उन्हों smoking दे तू करना है, या होर हुका वगराज करना है, क्योंकि all these things lead to cancer, को cancer, mouth the cancer, फेफिटे the cancer, breast cancer, bladder cancer, एस सारे cancers बड़े commonly हो जाने ने smoking नाथ, त और इन्हों एक धीरे-धीरे खतम करदांगे, उन्हीं ही जल्दी अपना, एक cancer नो अपना होर कट आ सकते हैं, ते अपना एक बेटर लाइफ जीस है, तो तमाखु से होने वाले एक मुख्य cancer में से एक है मुग का cancer, जिसको mouth cancer या oral cancer भी कहते हैं, जिसका एक मुख्य कारण smoking क के अलावा है, जो चबाने वाला तमाखु है, जैसे गुटका या खहनी के रूप में, ज्यादा तर जो इसका इस्तमाल है, वो एक यंग एज में या लोग सोश्यो एक स्टेटा में यह ज्यादा होता है, और मुख के cancer में जो में जो स्टे है treatment का वो है operation के दोबारा उसको और वही एक best result देता है, कई बार operation के बाद हमें radiation या chemo therapy की requirement भी रहती है, देखे तीन चीज़े important है, number one हमें clinical examination से पता लग जाता है कि किस stage का cancer है, मुख का cancer हो इसके साथ अगर गले में गाट है तो stage 3 cancer हम मागते हैं, लेकिन अगर मुख के अंदर का cancer है तो उसका size क्यूपर हम उसको देखते हैं कि कितना size है उसका, क्या उसने किसी आसपास के organ को involved किया है या नहीं किया है, तो सबसे पहले हम staging करते हैं जिसमें clinical examination और radiological examination ये दो चीजों से हम उनकी stage डिसाइड करते हैं, इसके बाद biopsy लेने के बाद हमारे पास complete work up होता है, जिससे हम ये decide करते हैं कि stage 1 है, 2 है, 3 है या 4 है, अरली stage patients को हम cure कर सकते हैं, लेकिन जो advanced stage पे cancers है, stage 3, stage 4, उसमें हम treatment करके उनकी life प्रोलॉंग कर सकते हैं, ऐसा नहीं है कि सिर्फ life प्रोलॉंग होती है, उसमें कुछ ऐसे subset of patients में हैं, जो अच्छे से cure भी हो जाती हैं और लंबी life जी सकते हैं सबसे इंपॉर्टन तो यह है कि tobacco और tobacco related products जैसे जर्दा खैनी इन सब चीजों से दूर रहें, कुछ लोग यह कहते हैं कि एक भर खाके देख लेते हैं पर यह इससे लग जाती है, इस पर निकोटिन है वह बहुत ज़दा एडिक्टिव है, तो इस तरफ हमें जाना ही नहीं चाहिए और try भी नहीं करने चाहिए.